नमस्कार, आज हम बनाएँगे हरी METHI वाली कढ़ी। कढ़ी बनाने के लिए हमें चाहिए डेढ़ कटोरी दही और ये बारीक कटा हुआ लहसुन, हरी मिर्च अदरक घिसी हुई और METHI बारीक बारीक काटी हुई है। ये है हींग, तेज़पत्ता और लाल मिर्च। तेल गरम हो गया है, अब इसमें डालूँगी मैं जीरा। जीरा भुन चुका है, अब इसमें मैं डालूँगी METHI दाना। METHI दाना भी सुनहरा सा हो गया, अब इसमें मैं डालूँगी लहसुन। लहसुन को थोड़ी देर भुनने दूँगी। अब इसमें मैं डालूँगी घिसी हुई अदरक। अदरक भी पकने लग गई है। अदरक जब सुनहरी सी हो जाएगी, फिर इसमें मैं डालूँगी हींग। हींग का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसमें मैं डालूँगी तेज़पत्ता। अब इसमें मैं डालूँगी हरी मिर्च, कटी हुई METHI डाल दूँगी, बारीक कटी हुई। अब इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर के बाद अब इसमें डालेंगे हम स्वाद अनुसार लाल मिर्च। अब इसमें डालेंगे हम धनिया पाउडर पिसा हुआ और इसको मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे हम साबुत लाल मिर्च। अब हम दही में मिलाएँगे तीन बड़े चम्मच besan, एक, दो चम्मच और एक और तीन चम्मच। अब हम इसमें पानी डाल के इसको अच्छे से फेंट लेंगे। अब हमारी METHI भुन चुकी है और तड़का तैयार हो गया है। अब इसमें हम फेंटी हुई दही और besan वो मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें एक से डेढ़ गिलास के करीब पानी मिला देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक मिलाएँगे और इसे मिक्स करके कम से कम दस मिनट तक पकाएँगे, क्योंकि कढ़ी जितनी ज़्यादा पकती है उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। अब हम इसमें, अब इसमें उबाल आने लग गया है। देखो अब हम इसको धीरे धीरे पकाएँगे। जितनी ज़्यादा पकेगी उतनी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अब हमारी स्वादिष्ट कढ़ी तैयार है।